नमस्केर, स्वागत है आपका अभ्यास के आज के अंक में जहां प्रतियोगी परिक्षाओं की तैयारी कर रहे हमारे दोस्तों को हम रूबरू कराएंगे फिलोसफी से जुड़ी जानकारियों के साथ और इस विशे पर हमारे आज के एक्सपर्ट है डॉक्टर प्रशांत कु जो लक्ष्मिम्बाई कॉलेज डेली यूरिवर्सिटी के दर्शन शास्त्र में भाग से है आपका बहुत-बहुत स्वागत कारेकर्म का अगाज हम करेंगे एक्स्पेनर सेग्मेंट से जिसे पेश करेंगी दीपमाला और विशे बहुत ही खुबसूरत सा है वो है खुशी शब्द का प्रयोग केवल जीवन की सकरात्मक प्रशंसा के लिए नहीं किया जाता ये एक मात्रा को संदर्भित करता है जैसे लंबाई या वजन की अवधारना ये किसी चीज के अधिक या कम को दर्शाता है जब हम कहते हैं कि कोई व्यक्ति खुश है तो हमारा मत है कि वो अपने जीवन का मुल्यांकन प्रतिकूलिता के बजाए अनुकूल रूप से करता है प्रसनिता एक अवस्था है गुण नहीं दूसरे शब्दों में ये लंबे समय तक चलने वाली स्थाई विशेष्ता या व्यक्तित्व विशेष्ता नहीं है बलकि अएक अधिक शन भंगुर, परिवर्तनशील, स्थिती है खुशी को प्रसनिता या संतोश महसूस करने के बराबर माना जाता है जिसका अर्थ है कि खुशी को प्रसनिता, परमानंद, आनंद या अन्यतीवर भावनाओं से ब्रहमित नहीं होना चाहिए ये किवल एक व्यक्ति की स्थिती है ये सामोहिकता पर लागू नहीं होता इस प्रकार एक राष्ट को सुखी नहीं कहा जा सकता भले ही इसके अधिकांश नागरिक स्वयम को सुखी मानते हूं व्यक्ति परक खुशी एक व्यक्ति द्वारा जीवन की एक व्यक्ति परक प्रशंसा को दर्शाता है इसलिए ख व्यक्ति जो सोचता है कि वो खुश है वास्तव में वो खुश है भले ही उस व्यक्ति को गलत जानकारी क्यों न दी गई हो खुशी शब्द का प्रियोग तब किया जाता है जब किसी ने अपने जीवन की गुनवक्ता के बारे में समक्र निर्ने लिया हो इसका तात्पर ए कोई ये नहीं कह सकता कि कोई व्यक्ति खुश है या नहीं, अगर व्यक्ति बौधिक रूप से समग्र निर्ने लेने में असमर्थ है, इस प्रकार अबधार्ना का उप्योग जानवरों या छोटे बच्चों के लिए नहीं किया जा सकता, अतीत में सुखवादी सुख की तु व्यक्ति को अपने जीवन का मुल्यांकन करने में सक्षम बनाता है, खुशी शब्द एक निर्ने को संधर्भित करता है, जो उप्योग किये गए सभी प्रशंसा मानदंडों को एकी कृत करता है, इस प्रकार ये विचार कि किसी के पास सब कुछ है जो उसने कभी चाहा है, जरूरी नहीं कि व्योव्यक्ति को खुश करे। हम फिलोसफर की मानें, तो कुछ फिलोसफर कहते हैं, ये एक therapeutic subject है, मतलब जब हम इस subject को पढ़ते हैं, तो हम ऐसा लगता है, जैसे हम अपने आपको और बेहतर बना रहे हैं, तो हमने देखा है कि चाहे हम एक छोटे से exam लें, या फिर किसी भी प्रश्टियोगीता के बारे हम बात करें, तो हम लोग बहुत ज्यादा mentally upset रहते हैं, हमेशा हमारे सामने सवाल रहता है कि क्या हम इस exam को clear कर पाएंगे, एक बहुत बढ़ा बोज रहता है हमारे उपर, तो philosophy ऐसा सिर्फ subject की तरह काम हमारे नहीं करता है, बलकि जब हम philosophy को पढ़ रहते हैं, तो हमारे मन क नहीं होता है, और दूसरी चीज, अगर आपने सिर्फ और सिर्फ इसके structure को समझने की कोशिस करना सुरू कर दिया है, क्योंकि जैसे हम देखेंगे कि philosophy के जितने सब domains हैं, जिसको हम ग्यान मिमान शार, तत्व मिमान सा, ethics, इन सब के बारे हम देखते हैं, तो एक दूसरे से स साही चीजें connected हैं, अगर आपने बहुत अच्छे से इसकी तत्व मिमान सा कुछ समझ लिया, तो ग्यान मिमान सा, उसके बाद जो इसके ethical aspect है, जो इसके aesthetics के accept है, अपने आप ही साही चीजें clear होना सुरू हो जाती है, तो इस subject की सबसे खास बात यह है, कि पहले आपको बहु critic exams हो, या फिर हम किसी भी तरह का कोई भी exam हो, उसमें आपका syllabus पहले बाद तो बहुत कम होता है, और हूब हो जैसे logic की की सवाल हम देखने की गोसिस करेंगे, तो अगर आपको उसके concept clear है, आप पूरा देख सकते हैं, इससे फाइदा यह होता है कि आपके marks बहुत अच्छे clear हो जाती है, अगला सवाल है, मैं दिली से खादिम गोहर बोल रहा हूँ, मेरा परशन यह है कि logic में किस परकार के परशन पूछे जा सकते हैं, और हमें कौन सी किताब रैफर करनी चाहिए, लाजिक का सवाल सिर्फ उसे philosophy के तक ही सीमित नहीं है, इसकी अलावा जो हम first paper, second paper bureaucracy में देखते हैं, या फिर किसी भी competitive exam में जो हम reasoning और इसके सवाल भी पूछे जाते हैं, तो पुराने समय में Greek में एक philosophy पर हुई Aristotle, उन्होंने logic पे काम किया, और तरीमन 1800 सौल तक उनकी logic को माना गया, उन्होंने एक concept दिया था, categorical proposition का, जिसमें हम लोग A, E, I, O के बारे में समझते हैं, और उसी के माध्यम से उनके इसको संबंध को दिखाने के लिए, उन्होंने एक original square of opposition की बात की, तो normally जब भी कभी हमसे इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं, कि अगर all men or mortal ये true है, तो some men or mortal का truth value क्या होगा, क्या वो सही होगा, क्या है गलत होगा, और ऐसे आपको चार से पांच सवाल हमेशा आपको computer exam में देखने को मिल जाएंगे, लेकिन क्योंकि लोग जो हमारे categorical proposition है, उनके संबंधों को नहीं समझते हैं, इसलिए almost सारे लोग इस सवाल को गलत करते हैं, तो ये basic questions हैं, जो आपको किसी भी B grade में logic के सवाल पूछा सकते हैं, लेकिन है क्या argument, तो इस तरह के logic में आपको सवाल बहुत ज़र पूछा आते हैं, फिर ये भी पूछा आता है कि अच्छा, 1800 सवाल तब एक logic चलती रही, लेकिन जो modern logic आई, तो इसमें ऐसी क्या खामिया थी पुरानी logic में, जो हमें modern logic की तो इस तरह के सवाल पूछा आते हैं, ले समय में ही आके हमने नई तरह की logic के वाल में सुचना सूर किया, लेकिन क्योंकि आप competitive exam दे रहे हैं, तो आपसे बहुत ही ज़रे deep में logic के सवाल नहीं पुछा आते हैं, इसकी लिए आपको सिर्फ और सिर्फ introductory book का ही इस्तेमाल करना होगा, सबसे बेहतर किताब जो कि आप द जिसमें logic के basic जो है, उसको clear किया जा रहा है, categorical proposition को clear किया जा रहा है, categorical syllogism को clear किया जा रहा है, fallacies को clear किया जा रहा है, symbolic logic के कुछ portion है, उसको clear किया जा रहा है, अगर आप सिर्फ उसको पढ़ लेंगे, तो है, एक दिक्कत इसमें जरूर आ सकती है आपको, क्योंकि ये कित मेरी सुपरवाइजर की बहन मर्च अंदर सेंड वो भी एक लॉजीशन है उन्होंने भी एक किताब लॉजिक की लिखी है जो कि सेम ही पैटन पर चल रही है सारे बेसिक कॉन्सेट आपको क्लियर करते हैं तो यह तीन किताबों को कर आप पढ़ेंगे तो आप साहिदी को ऐसा इंटरस्ट है फिलमी सॉंग्स में में इसाब से जोकर मूवी आई थी, बहुत पुरानी मूवी, मेरा नाम जोकर, और उसके गाने भी अगर आप सुनहेंगे तो आपको लगएगा कि क्या फिलिसॉसॉफ कल है, और में इसाब से 80's में जितने भी गाने लिखे गए और खास झाल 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 हमारे एक्सपर्ट तक पहुचाते हैं अगला सवाल है जब भी कभी हम भालती दर्शन की बात करते हैं तो बहुत से लोग इससे इसलिए हटने की कोशिस करते हैं क्योंकि इसके जो टम्स हैं उसमें उनको लिखने हैं तो मैं बस यह कहूँगा कि जब भी कभी आपको भालती दर्शन पर कभी भी कोई सवाल लिखने को कहा जाए तो उसमें जो इंपोर्टेंट चीज है वो है उसके डाया क्रिटकल मार्क्स की नॉर्मिली जब हम किसी भी हिंदी सब्द को अंग्रेजी में लिखते हैं तो ह चिटल्धी अंड़्ट्अ की किताब है इन्टा को समझने की बहुत आसान है खासकर हम ब्रशद् advertisements में नौ इसकूल की बात करते हैं छे स्कूल जो वेदो को मानते हैं तीन इसकूल जो वेदो को नहीं मानते तो उनके बारे में एक अगर आप सार में उसके सभी concept को समझना चाहें तो चेटल जी एंड डप्ता की किताब हम कहेंगे लेकिन अगर अभी उसकी को आपको critically देखना हो कि अगर ये सवाल पूछा जा रहा है तो इसके response में क्या सवाल पूछा जा सकता है किसी भी दर्सन के अ perspective से कि जो लोग हम exam देने उसकी हिसाब से उन्हें ने एक बहुत अच्छी किताब लिखी है उसे भी आप directly डाल सकते हैं Google में आपको पहले नंबर पर किताब मिल जाएगी उसमें उन्हें पूरा structure के साथ हर एक concept को नहीं explain किया है तो ये तीन किताब को अगर आप focus करेंगे तो भालती दर्शन के सारे स्कूल हैं जो आप cover कर सकते हैं अब लोग जब बात करते हैं दर्शन शास्त्र में तो अरस्तु का नाम बहुत बार आता है आपने भी अभी पहले दूसरे सवाल पर ऐसा नाम लिया था तो हम यहीं जाते हैं कि यह अगला सवाल जो हमारे आखंड से बोल रही हूं मेरा सवाल है कि अरस्तु की नैतिक्ता का व्याख्या कैसे करें और मुझे यह भी बताएं कि नितिशास्त्र में निबंध कैसे लिखा जाता है देते हैं जो नाम है युटेइमोनिया युडेमुनिया के मतलब होता है अगर हम loosely translate करें अंग्रेजी भासा में flourishing कि हमें एक इनसान को कैसे flourish करना चाहिए और उस flourishing के माध्यम से कैसे हम अपनी virtues को वल्च्यूस मतलब जो हमारी good हैं कैसे हम उसको develop कर सकते हैं तो बहुत बात ऐसा कहा जाता है कि अरस्तू एक मध्यम पात की तरफ ले जानी को सेस करते हैं कि अगर जैसे एक example के तोर पर आपको मैं समझाता हूँ कि अगर सेर सामने खड़ा है और आपको उसे लड़ना है तो अरस्तू कभी नहीं कहेगा कि तुम जाओ और लड़ जाओ कि तुम्हारा virtue है कि तुम करेजिया सोजा और लड़ जाओ वो यह कहेगा कि चलो पहले बीच में तो चले आप अपने virtues को ऐसे develop कीजे कि आप पहले बीच तक पहुँचे फिर जब आप पहुँच जाएंगे तो फिर आप बीच का और रास्ता का उन्प्रीट कीजे फिर और कीजे तो इसका मतलब यह हुआ कि अरस्तू आपसे यह कह रहा है कि आप धीरे धीरे जो अपनी virtues जो इसको बढ़ाईए और आप कैसे बढ़ा सकते हैं अरस्तू यहाँ पे mind हमारा जो मनस है और जो हमारी body है उन दोनों पर काम करने को कह रहे हैं कि वो यह नहीं कह रहे हैं कि सिर्फ आमारी आपका जो mind है वही important है आपकी body नहीं है आपको डोनों को develop करना है तो जो युडेई मुनिया का पूरा concept है वो हमारे mental और physical दोनों की flourishing को आगे बढ़ाने के लिए कहा जाता है इसलिए अरस्तु का ये नैतिकता का जो मुल्ध है वो बहुत important है अरस्तु लिखते कैसे हैं ये बहुत प्रतीत होता है कि लोग ये मानते हैं कि हमें सच बोलना चाहिए ये उन्होंने लिखा अब उस पर वो counter question करेंगे कि क्या हमेशा सच बोलने पर ही हमारे पास सारे चीज़ें सही स हो पाती है क्या हमेशा हम honest action करते हैं तब ही हो पाती है तो पहले उन्होंने एक hypothesis दी फिर उस पर उन्होंने question उठाया फिर उस question को analyze कि क्या सच में ऐसा है फिर वो पायता है कि नहीं ऐसा नहीं है इसके बाद वो another question पूछेंगे तो ये एक लिखने का तरीका हमको समझा रहे हैं कि जब क्या जो आपने analysis किया है लोग जैसा मानते हैं वैसा है तो normally अईस्तरूर यही दिखाने कोसिस करते हैं कि जो आम जनता सोचती है हमारे ethics के बारे में आम जनता सोचती है हमारे knowledge system के बारे में वो अकसर सही नहीं होता है और उसको बार बार हम cross check करके एक नए conclusion तक पहुंचते तो हम ऐसे देख सकते हैं जो अरस्तू के लिखने की तरीका है कि वो particulars यानि हम एक या दो इनसानों से सुरू करता है और बार में universalize कैसे हम इस पूरे conclusion को universalize कर सकते हैं वहां पहुंचने कोसिस करता है तो निबंद का जो पैमाना है वो भी आपको ऐसे ही सुरू करना चाहि बहुत बढ़िया और अगला सवाल है जैसे कि इसमें अगर आप सिर्फ शब्दों पर ध्यान दे जियान मिमान्शा मतलब analysis of knowledge तत्र मिमान्शा यानि जो fundamental character है जो reality का character है उसकी analysis इसको अंग्रेजी में हम लोग ज्यान मिमान्शों के पिश्टिमलोजी कहते हैं और तत्र मिम metaphysics में normally हम उन सवालों को पूछने हैं जो हमारे संसार से related हैं कि ये संसार क्या है फिर संसार कैसे बना आखिर वो कौन सी छोटी से छोटी यूनिट है जिसके आधार पर हम यह कह सकते हैं कि संसार बनाया गया फिर यह आता है कि इन संसार में क्या-क्या चीजे हैं तो जैसे ह हो सकता है कि table chair यह साही चीजे हैं तो जो भी लोग इस बात पर believe करते हैं कि नहीं हमारी जो reality है वो pluralistic है वो कहेंगे कि table chair होती है कुछ ऐसे भी philosopher हैं जो कहते हैं कि नहीं यह सब माया है जो reality है वो केवल एक है कुछ लोग उसको भगवान कहते हैं कुछ लोग उसको ब्रह्म क्या है क्या हम जो सामने आमतने सामने बैठ के बात करें क्या यह सच में सही है या इसको हम डेकास के सवाल पूछ के खालिश कर सकते हैं तो इस तरह कि जो हम सवाल पूछना सुरू करते हैं तो यह metaphysics कर आता है लेकिन ग्यान भी मालसा का है कि ठीक है अगर word ऐसा है तो हम इ इसी भी चीज़ का नॉलेज देना तो आकर उसके लिए एविदेंस क्या होने चाहिए जिसको हम लोग इंडियन फिलॉस्पी प्रमाड कहते हैं इंडियन फिलॉस्पी में 6 प्रमाड़ों को माना गया है साइंस में जब हम बात करते हैं तो हम लोग एक्स्पेरिमेंटल के कोसिस करते हैं और जब हम ग्यान मिमाड़ों की बात करते हैं तो किस तरह से हम नॉलेज को गेन कर सकते हैं क्या-क्या उसके माध्यम होने चाहिए कौन-कौन से इविदेंसर का में इस्तमाल करना चाहिए और अब इसकारिक्रम का आखरी सवाल मेरा नाम रीता जा है मैं बिह को पूलते हैं चाहिए यह से आभी हमने गानां सुना तो अधिक्स का पारत है और नॉर्मली जब भी कभी हम फिलोस्फ़ेक्स का बात करते हैं तो जिसताय से अभी हम ऐथिक्स को बहुत जड़ा फोकस करते हैं लेकिन ऐस्थैटिक्स एक ऐसा सब डुमें हैं जिसको हम हम कोई नाटक देखने चाहते हैं तो हम कह सकते हैं इससे बेहतर नाटक तो होई नहीं सकता तो आखिर जितने भी तरह के आर्ट और जितने भी तरह की कलाओं के बारे में हम बात कर रहे हैं उसमें सुंदर्ता क्या है कैसे हम बताएं कि कोई चीज सुंदर्ता हमारे और आपक वेश्टन फिलोस्पी में अगर हम बात करें तो साथ जैसे जो हमारे एक्जिस्टेस फिलोस्पर है उन्होंने आर्टिकल पर लिख दिया कि आखिरी आर्ट क्या है ब्यूटी क्या है इस समाजों पर तो इस तरह का हमारा केंद्र का विसार रहता है और मैं मानता हूं कि खाने जाते है असके टेश्ट कि बारें बात करते हैं तो आफिर टेश्ट क्या होता है संदर्था क्य सवाल हो जाता है क्यों नॉमूली फिलोसोपी में हम वैश्श师 करने की急 से लेकिन जबढ़ी कभी हम सउंदर्वास्ट के सवालों को बथाने को स्वें उतल नायौकं सिय रही है, तो मैं कैसे उसको describe करूँ, तो इस तरह के सवालों को अगर आपको जवाब देना है, तो argument एक perfect हो सकता है, जिसके तहट आप उनके सवालों को जवाब दे सकते हैं, पर आप ये कोसिस करिए कि उसको आप examples के तहट पे explain कैसे कर सकते हैं, आप उसे describe कैसे करेंगे, कि concept क्या है, art क्या होती है, aesthetics क्या होता है, तो ये इकलोता है, एक ऐसा पैमाना हो जाता है, जहां पे explanation और description, argument से उपर का phase ले लेती है, और इसमें normally एक fenomenology हमारे हैं डोमेन होता है, जो कि late 19th century और 20th century में काफी ज़्यदा flourish हो है, तो fenomenology के माध्यम से, अगर आप fenomenology की methodology को देख लें, और उसमें क्या होता है, कि आपको अपने experience को ही analyze करना होता है, कि अगर आप किसी भी object को, जिसको आप सुंदर consider कर रहे हैं, उसको देख रहे हैं, तो उसको अगर आप analyze करके लिखते रहे हैं, तो आपके लिए बहुत आसानी होगी, और उसको करने के लिए आप Dr. Prashant, मुझे ऐसा लगता है, कि जिन लोगों ने कहीं पर भी उनको doubt हो रहा होगा, subject select करने में, तो philosophy अब मुझे ऐसा लग रहा है, इसकी और आकर्शन बढ़ गया होगा, विकर्ज आपने बहुत इंटरस्टिंग वें सारी चीज़ें explain की है, और हमारे listeners निश्चे तॉर पर लभानवेत हो रहे हैं, जम इन सब बातों को सुन रहे हैं, और अब हमारा एक छोटा सा segment है, fact file का, जिसे प्रेजन करेंगे जैने अंद्रुक सेंग, तो आए सुनते हैं उसको ब्रम्होस एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, जिसे DRDO और रूस के NPOM द्वारा संयुक्त रूप से ब्रम्होस एरोस्पेस संयुक्त उद्यम के रूप में विक्सित किया गया है MRNA TK पूरी तरह से संथेटिक हैं और पारंपरिक टीकों के विपरीद विकास के लिए अंडे या बैक्टीरिया जैसे मेजबान की आवशक्ता नहीं होती चंद्रयान दो मिशन में चंद्रमा के दक्षणी ध्रू का पता लगाने के लिए एक और्बिटर, लैंडर और रूवर शामिल थे ध्रूविय उपग्रह प्रक्षपण यान यानि PSLV भारती अंतरिक्ष अनुसंधान संगठर इसरो द्वारा डिजाइन, निर्मित और संचालित तीसरी पीढ़ी का रॉकेट लॉंचर है जेम्स वेब स्पेस टेलिसकोब एक परिक्रमा करने वाली अवरक्त बेदशाला है जो हबल स्पेस टेलिसकोब की खोजों का पूरक और विस्तार करेगी हबल स्पेस टेलिसकोब 24 अप्रेल 1990 को डिसकवरी शटल से लॉंच किया गया था क्रिप्टो करेंसी एक डिस्टिबूटेड लेजर टेकनोलोजी डिल्टी आधारित सिस्टम है जिसका उप्योग बैंकों और अन्यवित्तिय फर्मोदारा किया जा सकता है ग्रीन हाइड्रोजन वो हाइड्रोजन है जो नवी करणिये विजली का उप्योग करके पानी को हाइड्रोजन और ऑक्सिजन में विभाजित करके उत्पादित किया जाता है हाइड्रोजन और अमोनिया भविश्य में संभावित रूप से जिवाश्म इधन की जगह ले सकते हैं बाते करेंगे आपका यहां आने का और हमसे बाते करने का बहुत बहुत शुक्रिया शुक्रिया मैम आपने मुझे बुलाया और हमने एक फिलोसपी पर बात की जो कि आजकल अगर आप देखे तो बहुत चल्चाहें बहुत बहुत कम भी हो गई हैं बहुत बहुत शुक्रिया आपने मुझे यहाँ पर बुलाया जी और मैं अपने लिस्टर्स को कहूंगी कि अभ्यास करें बहुत अभ्यास करें निश्चे तोर पर सफलता आपके कदम चुमेगी इसके साथ ही मुझे विनीता को और हमारे आज के मेहमार प्रशान्ज को दें इजाज़त नमस्कार